Mahadev ji कह रहे हैं, चीजों के दिव्य समय पर भरोसा करना सीखें और आगे बढ़ते रहें, क्योंकि आप प्राकृतिक व्यवस्था को नियंत्रित नहीं कर सकते हैं। आपको इसके साथ काम करना सीखना होगा और इसके साथ तालमेल बिठाना और प्रतिक्रिया देना सीखना होगा। शत्रु मारने, चोरी करने और नष्ट करने के लिए आता है। विपरीत परिस्थिति में शांत रहें और महादेव जी की स्तुति करें। प्रार्थना करते रहो, चाहे दूसरे आप पर कितना भी झूठ बोलें या अपने बारे में शेखी बघारें, इससे वे कहीं नहीं पहुंचेंगे। भगवान प्रभारी है, वो आपकी लड़ाई लड़ेंगे। चलो और भगवान को जाने दो। यदि आप महादेव जी के समय पर विश्वास करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें। महादेव जी, जीवन के तूफानों में मेरे साथ रहने के लिए धन्यवाद। जब मुझे समझ नहीं आता तब भी मैं आप पर भरोसा करना चुनता हूँ। मैं आपको ये जानते हुए बुलाना चाहता हूँ कि आप मेरे जीवन में आने वाले तूफानों में शांति ला सकते हैं। तथास्तु, प्रभु आप ही तुम्हारे आगे आगे चलता है और तुम्हारे संग रहेगा। वो तुम्हें न कभी छोड़ेगा और न कभी त्यागेगा। मत डरो, निराश मत हो। यदि आप विश्वास करते हैं तो टिप्पणी करें। ग्यारह सौ ग्यारह। एक अच्छे दिल का एकमात्र दोष ये है कि आप लगातार राक्षसों के अंदर स्वर्गदूतों की तलाश कर रहे हैं। महादेव जी ने उन्हें आपके जीवन से एक कारण से हटा दिया भाई। उसने वो बातें सुनी जो आप नहीं सुन सकते थे और वो चीजें देखी जो आपके लिए देखना असंभव था। ईश्वर केवल वही चाहता है जो आपके लिए सबसे अच्छा हो और वो आपकी रक्षा के लिए जो कुछ भी करना होगा वह करेगा। यदि आप महादेव जी में विश्वास रखते हैं तो इस वीडियो को न छोड़ें। भाग्यशाली संख्या ग्यारह सौ ग्यारह। उठने के लिए तैयार हो जाओ, एहसान के लिए तैयार हो जाओ, आशीर्वाद और सफलताओं के लिए तैयार हो जाइए, उपचार के लिए तैयार हो जाइए। देरी खत्म हो गई है, आपका प्याला आशीर्वाद से छलकने वाला है। हिम्मत मत हारो, आपके और आपके परिवार के लिए सुनहरे दिन आने वाले हैं। आपके शारीरिक, वित्तीय, भावनात्मक और व्यावसायिक बुरे दिन खत्म होने वाले हैं। भगवान, आपने तुरंत मेरे लिए फ्लडलाइट चालू कर दी। आप मेरे अंधेरे में रहस्य उद्घाटन रोशनी हैं और आपकी चमक में मैं आगे का रास्ता देख सकता हूँ। यदि आप विश्वास करते हैं तो ग्यारह सौ ग्यारह टाइप करें। महादेव जी, कृपया इसे पढ़ने वाले को आशीर्वाद दें। भगवान के शक्तिशाली नाम में आशीर्वाद और अनुग्रह को उनका पता लगाने दें।
उन्हें अच्छे स्वास्थ्य और अच्छे रिश्तों का आशीर्वाद दें। उनके आनंद, उनके विश्वास और उनके वित्त को बहुत बढ़ाएं। पिता, अपनी भलाई से उनके दिमाग को उड़ा दीजिए। महादेव जी के नाम में, महादेव जी के नाम में तथास्तु टाइप करें। भाग्यशाली संख्या 1212। आपके लिए शुभ समाचार आने वाला है। यह आपके लिए एक संकेत होगा कि हाल ही में जो कुछ भी हुआ है, उसके बावजूद आप अब सही रास्ते पर हैं। इस शुक्रवार और शनिवार के लिए खुद को तैयार करें। ये सप्ताहांत आपके पूरे जीवन को सर्वोत्तम तरीके से बदलने वाला है। आपके जीवन में कोई बड़ा बदलाव आएगा, कोई आजीवन प्रस्ताव आएगा और आपकी सबसे गहरी इच्छा पूरी होगी। इसकी पुष्टि के लिए 1212 टाइप करें। पुष्टि, मैं अपने जीवन में प्रचुरता, स्पष्टता, स्वास्थ्य, प्रेम और सकारात्मक ऊर्जा का स्वागत करता हूँ। मैं अपने जीवन में हर चीज़ के लिए आभारी हूँ और मुझे यकीन है कि मेरा दिन शानदार रहेगा। मेरे बच्चे, हार मानने के बारे में सोचना भी मत। आप इसे बनाने जा रहे हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह अभी कैसा दिखता है। मैं जानता हूँ कि आप अपने वित्त, अपने स्वास्थ्य और अपने परिवार के बारे में चिंतित हैं। याद रखें, मैं हमेशा आपके पक्ष में काम करता हूँ। यदि आप हार नहीं मानते हैं, तो मैं आज आपको शांति, उपचार और विजय का आशीर्वाद दूंगा। मैं इस बदसूरत स्थिति से कुछ सुंदर चीज लाने जा रहा हूँ। आपके आशीर्वाद के लिए तैयार हो जाइए। मैं घोषणा करता हूँ कि आपको उस चीज़ पर अच्छी खबर मिलेगी जिसका आप धैर्यपूर्वक इंतजार कर रहे थे। महादेव जी चीज़ों को आपके पक्ष में कार्य कराएगा। वो आपके लिए नए दरवाजे खोलेगा। आप धैर्यवान रहे हैं, आपने अच्छी लड़ाई लड़ी है, आप रोज प्रयास करें। अब प्राप्त करना शुरू करने की आपकी बारी है। अचानक सफलता के लिए तैयार हो जाइए। टाइप करें, भगवान मेरे साथ है। मेरे बच्चे, मैं जानता हूँ कि तुम किस दौर से गुजर रहे हो क्योंकि मैं तुम्हारे दिल को जानता हूँ। आपके जीवन के इस अगले सीजन में मैं ऐसे लोगों को आपके पास लाऊंगा जो आपकी मदद करेंगे, आप हमें बाधा नहीं डालेंगे। वे आपको प्रोत्साहित करेंगे, आपका मूल्यांकन नहीं करेंगे। वे आपके अतीत का हिस्सा नहीं हैं, इसलिए वे आपको इसकी याद दिलाते नहीं रहेंगे। मुझ पर ध्यान केंद्रित रखें, चीजें आपके पक्ष में काम करने वाली हैं। ये बेहतर होने जा रहा है। आप रो चुके हैं और काफी देर तक इंतजार कर चुके हैं। मैं आपकी ओर मदद, जवाब, उपचार, आशीर्वाद और चमत्कार भेज रहा हूँ। भाग्यशाली संख्या 999। तैयार हो जाओ। आप जिस चीज के लिए प्रार्थना कर रहे हैं, उसमें आप प्रवेश करने वाले हैं। और यदि हम जानते हैं कि वो हमारी बात सुनता है, हम जो भी मांगते हैं, तो हम जानते हैं कि हमने जो उससे मांगा है वह हमारे पास है।
यदि आप तैयार हैं तो 999 टाइप करें। भाग्यशाली संख्या 555। महादेव जी, मुझे शक्ति और मार्गदर्शन दें ताकि मैं आपकी इच्छा के अनुसार काम कर सकूं। आइए मैं सभी चिंताओं को एक तरफ रख दूं, क्योंकि मैं हर दिन का सामना आप पर दृढ़ विश्वास और विश्वास के साथ कर सकता हूं। भगवान जो टूट गया है उसे पुनः स्थापित कर सकता है और उसे किसी अद्भुत चीज में बदल सकता है। आपको बस विश्वास की आवश्यकता है। यदि आपको विश्वास है तो 555 टाइप करें। महादेव जी कहते हैं, इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ, जो कुछ तुम प्रार्थना में मांगो, विश्वास करो कि तुम्हें मिल गया है और वह तुम्हारा हो जाएगा। महादेव जी कहते हैं, प्रोत्साहित रहो। मैं आपकी प्रार्थनाएं सुन सकता हूँ। मैं जानता हूँ कि आपके साथ क्या गुजर रही है। मैं तुम्हारा उद्धार करता हूँ। अपना विश्वास और अपना ध्यान मुझ पर बनाए रखें। सब ठीक हो जाएगा। इस पर दावा करो और विश्वास से इसे प्राप्त करो। स्वर्गीय पिता महादेव जी, मैं आज प्रार्थना में अपना हृदय और सिर झुकाता हूँ। आप सभी चीजों के निर्माता हैं। आपके हाथों में सारी शक्ति है, फिर भी आप दयालु हैं और मेरे प्रति सचेत हैं। मैं आपकी पूजा करता हूँ और मुझसे प्यार करने के लिए आपका धन्यवाद करता हूँ। मुझे बचाने और मेरा नेतृत्व करने, मार्गदर्शन करने और सिखाने के लिए धन्यवाद। पिता महादेव जी, कृपया मुझे उन पापों के लिए क्षमा करें जो मैंने जाने अनजाने में किए हैं। कभी कभी दुश्मन मेरे दिमाग में पिछली गलतियों के लिए अफसोस की भावना भर देता है और मैं खुद को दुखी पाता हूँ। कुछ ऐसी चीजें हैं जो मैंने अतीत में की हैं जिन पर मुझे गर्व नहीं है, इसलिए मैं क्षमा मांगता हूँ। मुझे मेरे अपराध से पूरी तरह धो डालो, मुझे मेरे पाप से शुद्ध करो। मैं ऐसा जीवन जीना चाहता हूँ जो आपको अच्छा लगे। मैं आपसे दुश्मन को हराने में मेरी मदद करने के लिए कह रहा हूँ। पिता महादेव जी, मैं जानता हूँ कि आप नहीं चाहते कि मैं अतीत में रहूं, किए गए या न किए गए कार्यों पर ध्यान केंद्रित करता रहूं। आप नहीं चाहते कि मैं उन चीज़ों के बारे में चिंता करूं जिन्हें मैं बदल नहीं सकता। मैं जानता हूं कि मुझे आगे बढ़ना चाहिए और अपना आज और कल इस तरह से जीना चाहिए जिससे मेरा बीता हुआ कल आपकी अच्छाई का प्रमाण बन सके। मेरा जीवन आपके हाथ में है। पिता महादेव जी, यह आपकी इच्छा नहीं है कि मैं दोषी महसूस करूं। आपने मेरे पापों को दूर करने के लिए अपने पुत्र को भेजा और मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। आपका धन्यवाद कि जैसे ही मैं इस प्रार्थना से अपना सिर उठाता हूँ, मैं ये जानते हुए भी ऐसा करता हूँ कि आप मेरा भविष्य संभालते हैं और आपने मुझे एक नए प्राणी के रूप में बनाया है। मैं आप में मौजूद खुशी और आशा के लिए आपकी प्रशंसा करता हूँ। आपने पहले ही मुझे जितना मैं गिन सकता हूँ उससे अधिक आशीर्वाद दे दिया है और मैं आभारी हूँ।
अपने अतीत के बारे में सोचने के बजाय मैं अपने कल के लिए आपकी इच्छा के सामने समर्पण करता हूँ और आपकी प्रशंसा करता हूँ। जब मैं प्रार्थना करता हूँ तो हमेशा मेरी बात सुनने के लिए धन्यवाद। कृपया मेरे जीवन में काम करना जारी रखें। मुझे अपने आनंद, प्रेम और आत्मा से भर दो। अपनी रोशनी मेरे माध्यम से चमकने दो। महादेव जी के नाम पर मैं प्रार्थना करता हूँ, तथास्तु। महादेव जी, मुझे जीवन और खुशी देने के लिए, मुझे शांति और मोक्ष के सही मार्ग पर मार्गदर्शन करने के लिए धन्यवाद। मुझे तुमसे प्यार है। महादेव जी कहते हैं, भगवान वो सब कुछ हटा रहे हैं जो आप पर बोझ डाल रहे हैं, आपको दर्द, संघर्ष और अभाव से उपचार, सहजता और प्रचुरता की ओर ले जा रहे हैं। आपके लिए कुछ अद्भुत होने वाला है, चाहे वह आपकी सपनों की नौकरी हो, जीवन साथी हो, या आपकी बेतहाशा कल्पना से परे सफलता हो। जैसा कि पवित्र शिवपुराण में कहा गया है, प्रभु महादेव जी का सच्चा प्रेम कभी समाप्त नहीं होता। उनकी दया कभी समाप्त नहीं होती। उनकी विश्वासयोग्यता महान है। उनकी दया हर सुबह नए सिरे से शुरू होती है। इस पूजा में मेरे साथ शामिल हों। आज मुझे प्रेम, उपचार प्राप्त होगा और बहुतायत जिसका मैं हकदार हूँ। मेरा पूरा परिवार ठीक हो जाएगा और जब मुझे आवश्यकता होगी, महादेव जी के नाम पर चमत्कार प्रकट होंगे। इस सप्ताह अच्छी खबर, पूजा का उत्तर, सफलताओं, चमत्कारों और अनुग्रह की अपेक्षा करें जैसा पहले कभी नहीं हुआ। याद रखें कि शाश्वत महादेव जी आपकी शरण है और नीचे उसकी अनंत भुजाएं हैं। वो तेरे शत्रुओं को तेरे सामने से ये कहकर निकाल देगा कि उन्हें नष्ट कर डालो। यदि आप महादेव जी के प्रति वफादार रहेंगे तो वो आपको अत्यधिक सफलता प्रदान करेगा। आपके आंसू समस्याओं के कारण नहीं, बल्कि इसलिए बहेंगे कि भगवान ने आपकी सभी पूजा का उत्तर दे दिया है। चाहे आप किसी भी परिस्थिति का सामना कर रहे हों, प्रभु महादेव जी आपके लिए आपके शत्रुओं से लड़ते हैं और आपको विजय दिलाते हैं। महादेव जी आपके साथ है और हमेशा आपके लिए रहेगा और आपकी परेशानियां उसके हाथों में हैं। जब उदासी आप पर हावी हो जाए और आपकी आंखों में आंसू भर जाएं, तो ये तीन बातें याद रखें। चिंता करने के बजाय पूजा की ओर मुड़ें। अपनी ज़रूरतों के बारे में महादेव जी से बात करें और उसने आपके और आपके परिवार के लिए जो कुछ भी किया है उसके लिए उसे धन्यवाद दें। महादेव जी के लिए साहसी और बलवंत बनो, जिसने छह दिन में जगत की रचना की और सातवें दिन विश्राम किया। आपको शक्ति देने और किसी भी बाधा को दूर करने में मदद करने की शक्ति है।
आगामी सप्ताह दैवीय हस्तक्षेप, चमत्कारी समाचार और परिवर्तनकारी सफलताओं से भरा होगा। आपका सबसे महत्वपूर्ण रिश्ता महादेव जी के साथ हो सकता है। भाग्यशाली संख्या 888 उसके पास सबसे टूटे हुए दिलों को भी ठीक करने और सबसे गहरे घावों को शांत करने की शक्ति है। उनके प्रेम और अनुग्रह पर भरोसा रखें और आप शांति और आनंद के उस स्तर का अनुभव करेंगे जो सभी समझ से परे है। पुष्टि करने के लिए 888 टाइप करें। महादेव जी कहते हैं, जब भगवान आपको आशीर्वाद देने का फैसला करते हैं तो सब कुछ आपके पक्ष में हो जाएगा, भले ही दूसरे इसे रोकने की कोशिश करें। अपने हृदय में सच्ची कृतज्ञता के साथ उस धन को स्वीकार करें जो आपके पास पहले से है, और उन आशीर्वादों की प्रचुरता के लिए खुले रहें जो भगवान ने आपके लिए रखे हैं, और भगवान की कृपा से आपको अधिक धन प्राप्त होने लगेगा। जब आप अपने जीवन के लिए भगवान की अद्भुत योजनाओं की आशा करते हैं तो उत्साह बढ़ता हुआ महसूस करें, चाहे वो एक लॉटरी टिकट जीतना हो, एक खुशहाल शादी हो, या एक बड़ी सफलता हो। हर नकारात्मक स्थिति बदल जाएगी, हर आशीर्वाद दिया जाएगा, और हर घाव ठीक हो जाएगा। मैं आपके जीवन को अच्छे स्वास्थ्य, बेहतर रिश्तों और बेहतर वित्त से समृद्ध करूंगा। मैं उन लोगों को शाश्वत खुशी प्रदान करता हूँ जो इसकी तलाश करते हैं। यदि आप खोया हुआ, निराश और उदास महसूस करते हुए थक गए हैं, तो मेरी ओर मुड़ें। जब आपका दिल उदासी से भर जाए और आपकी आंखों से आंसू बहने लगें, तो इन तीन चीज़ों को हमेशा याद रखें। महादेव जी आपके साथ हैं, भगवान आपके साथ हैं, और भगवान हमेशा आपके साथ रहेंगे। बधाई हो प्यारे बच्चे, अगले 12 घंटों के भीतर आप एक बड़ा लॉटरी पुरस्कार जीतने वाले हैं। आपके खाते में बड़ी रकम जमा की जाएगी और यह वास्तव में आपके लिए जीवन बदलने वाला चमत्कार है। यह आशीर्वाद आपको और आपके परिवार को आने वाले वर्षों में खुशी, खुशी और प्रचुरता प्रदान करेगा। जैसे चीनी चींटियों को आकर्षित करती है, वैसे ही आपके हाथ भारी धन को आकर्षित करेंगे और आप अपने जीवन में प्रचुर मात्रा में धन का प्रवाह देखेंगे। यह आपके द्वारा झेले गए सभी संघर्षों और असफलताओं से उबरने का मौसम है। मैं यहाँ वो सब कुछ बहाल करने के लिए हूँ जो दुश्मन ने आपसे चुरा लिया है। मैं असीमित धन, स्वास्थ्य और समृद्धि से आपके होश उड़ा दूंगा। तो भगवान से अप्रत्याशित चमत्कार प्राप्त करने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें। आप महादेव जी के प्रति वफादार रहे हैं और वो आपके प्रति वफादार रहेगा। उस पर भरोसा रखें और आप उसके वादों को अपने जीवन में पूरा होते देखेंगे। आज मैं आपके परिवार को सभी गलत कामों से बचाने के लिए, आपके कर्ज और बिलों का ख्याल रखने के लिए स्वर्गदूतों को भेज रहा हूँ। आप अकेले नहीं हैं और मैं हर कदम पर आपके साथ हूँ।
अगर मैं आपके पक्ष में हूँ, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन आपके खिलाफ है। तुम मेरे बच्चे हो और मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा। भाग्यशाली संख्या 555। साथ ही मैं वो सब कुछ हटा रहा हूँ जो आपको नीचे ला रहे हैं। मैं आपको दर्द, संघर्ष और अभाव से उपचार, सहजता और प्रचुरता की ओर ले जा रहा हूँ। महादेव जी चाहते हैं कि आप अब ये कहें, मुझे पता है कि भगवान से दूर रहना कैसा होता है। मुझे याद है जब मेरा उनके साथ कोई रिश्ता नहीं था। इस पर दावा करने के लिए 555 टाइप करें। महादेव जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए हर हर महादेव टाइप करें। आपकी आत्मा महादेव जी से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। इसे आगे देखें। इस संदेश में कुछ ऐसा है जो आपके जीवन में प्रचुरता प्रकट करने में मदद करेगा। कृपया इसे नज़रअंदाज न करें।